Welcome back on my YouTube channel NJ Motive. दोस्तों कैसे हो आप? आपका स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल NJ Motive पर। हम आपके लिए लगातार English language proficiency and pedagogy से रिलेटेड कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं। आपको काफ़ी सारे वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं और जो भी यूनिट्स के वीडियो बाकी बचे हैं उनको भी जल्द लाने की कोशिश की जा रही है। हमारी टीम काम कर रही है इस पर। तो ये हम लेकर आए हैं सेकंड पार्ट के सेकंड यूनिट जो है structure of English language, अंग्रेजी भाषा की संरचना के संबंध में है। इसमें शॉर्ट एंड स्वीट लैंग्वेज में आपको समझाने का प्रयास करेंगे, जिसके माध्यम से हम प्रत्येक पॉइंट को टच करने की कोशिश करेंगे। तो इसको हम सरल भाषा में लेकर आए हैं आपके लिए, तो जल्दी से देखिएगा और अपने दोस्तों के पास भी इसे पहुंचा दीजिएगा। तो इसमें हमने पहला जो प्रश्न इंक्लूड किया है वो है write the part of English sound. English में जो साउंड है उसका पार्ट बताइए। दो पार्ट हैं, तो इनमें है वोवल्स साउंड और कॉन्सोनेंट साउंड। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा अपने what do you mean by diphth diphthong. तो इसका मीन होगा डिप्थोंग का is a combination of two vowels sound. इसमें कॉम्बिनेशन करना है टू वोवल्स, दो वोवल्स के मध्य जो साउंड होता है उसका कॉम्बिनेशन है, उसे डिप्थोंग कहते हैं। अगला है when the consonant become complete. Consonant पूरा कैसे बनता है, व्यंजन पूर्णता को कैसे प्राप्त करता है। A consonant become complete only when it has a vowel with it. जैसे ही कॉन्सोनेंट के साथ कोई वोवल्स जुड़ता है, ए ई आई ओ यू, जैसे ही वोवल्स कॉन्सोनेंट के साथ जुड़ता है कॉन्सोनेंट पूर्णता को प्राप्त करता है, अर्थात अपने पूरे फॉर्म में आता है, फॉर्म में आता है। अगला प्रश्न है कि what care should be taken while we teach in children's English. हम जब बच्चों को इंग्लिश सिखा रहे होते हैं हमें किस बात का ध्यान रखना चाहिए, किस बात का केयर रखना चाहिए। तो children's language should have spelling, grammar and expression. तो जो हम चिल्ड्रंस को लैंग्वेज सिखाते हैं तो हमें ध्यान रखना चाहिए स्पेलिंग का करेक्शन, स्पेलिंग करेक्ट होनी चाहिए, ग्रामर बेसिक ग्रामर होनी चाहिए, एक्सप्रेशन भावाभिव्यक्ति का भी ध्यान रखना चाहिए। अगला प्रश्न है how does how does doctor Sweet define grammar. Doctor Sweet grammar को किस प्रकार डिफाइन करते हैं, परिभाषित करते हैं। तो अकॉर्डिंग टू डॉक्टर स्वीट के अनुसार डेफिनेशन है ग्रामर की, grammar is the practical analysis of language its its atoms. तो दोस्तों ये थे डॉक्टर स्वीट के अनुसार ग्रामर की डेफिनेशन, जिसमें हम एनालिसिस करते हैं लैंग्वेज का प्रैक्टिकली रूप से। अगला है कि what is the main quality of characteristics of a model.
मेन क्वालिटी क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है मॉडल्स की, जैसे हम कैन है, कुड है, इन मॉडल्स का प्रयोग करते हैं। तो इनकी मेन क्वालिटी है कि a modal has no S और E S with it. Modals के साथ कभी एस या ई एस नहीं लगता है, वो अपने प्राकृतिक नेचुरल रूप में ही काम में लिए जाते हैं। What is the difference between this and that? जो वर्ड है दिस एंड दैट, इनके प्रयोग के आधार पर इनमें क्या अंतर है, क्या विभिन्नता है, बताइए। तो दिस का हम कहाँ प्रयोग करते हैं दोस्तों? This is used for nearer objects and that is used for away, for far away objects. This का प्रयोग हम करते हैं नज़दीक या पास के ऑब्जेक्ट के लिए, जबकि दैट का प्रयोग हम दूर स्थित किसी ऑब्जेक्ट के लिए दर्शाने के लिए करते हैं। आगे हैं प्रश्न की डिफाइन डिस्क्राइबिंग वर्ड्स, अर्थात एडजेक्टिव को डिस्क्राइब करना है, डिफाइन करना है। And write the kind of adjective, adjective के प्रकार भी लिखने हैं। तो डेफिनेशन है इस प्रकार की, an adjective is a word, an adjective is a word the add something to the meaning of a noun और प्रोनाउन। जो विशेषताएं बताते हैं नाउन और प्रोनाउन अर्थात संज्ञा और सर्वनाम की, उसे एडजेक्टिव अर्थात विशेषण कहते हैं। काइंड ऑफ एडजेक्टिव में देख लीजिएगा, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, क्वालिटी यानी गुण, गुण बताने वाले एडजेक्टिव होते हैं, जैसे ए रेड रोज, गुलाब फूल, गुलाबी फूल, गुलाब। अगला है कि एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, क्वांटिटी में हम मात्रा बताते हैं, जैसे हाफ टाइम है, ऑल बॉयज़ हैं, इस प्रकार। अगला है एडजेक्टिव ऑफ नंबर्स, संख्यावाचक विशेषण है, फाइव बुक्स हैं, टेन डॉग्स हैं, आदि हो जाते हैं। अगला है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव अर्थात संकेतवाचक विशेषण, जिसमें कहते हैं that village, this toy, this boys, इस प्रकार। इंटरोगेटिव एडजेक्टिव होता है, उसमें प्रश्न पूछा जाता है, जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल होता है, जैसे वाट, वाई, वो, इस प्रकार ये अपने काइंड ऑफ एडजेक्टिव हो जाते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What are the auxiliary verbs? Auxiliary verbs क्या हैं, इसको बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। इसी प्रकार आप हमारे वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें, बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके लिए। द ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी वर्ब क्या है? The auxiliary that express the speakers और राइटर्स एटीट्यूड। ऑक्सिलरी वर्ब के माध्यम से हम व्यक्त करते हैं स्पीकर्स, बोलने वाले का, राइटर्स का एटीट्यूड। एटीट्यूड क्या है, उसका भाव क्या है।
जैसे लाइक परमिशन, पॉसिबिलिटी, परमिशन यानी अनुमति, पॉसिबिलिटी यानी संभावना, नेसेसिटी यानी ज़रूरत, अर्जेंसी यानी अनिवार्यता। इट्स मॉडल्स के माध्यम से अर्थात एक्सिलरी वर्ब्स के माध्यम से हम परमिशन, पॉसिबिलिटी, नेसेसरी, अर्जेंसी को व्यक्त करते हैं। अगला है कि आर कॉल्ड मॉडल्स और मॉडल एक्सिलरी। इनमें मॉडल भी शामिल हैं, इनको मॉडल भी कहते हैं, एक्सिलरी भी कहते हैं। They are also called defective verbs as they have no S in the third person singular he she it. They have no infinitive infinitive and I N G forms. In verbs के साथ नहीं तो I N G लगता है, न एस लगता है और न ई एस लगता है। दोस्तों ये ऑक्सिलरी वर्ब हैं जो हेल्पिंग वर्ब और मॉडल्स होती है। तो after a modal the first form of the verb is verb with S E S I N G comes. जो मॉडल से मॉडल से आफ्टर में जो फर्स्ट फॉर्म आती है उसके साथ एस, ई एस या I N G आ सकता है, लेकिन मॉडल के साथ कभी भी इस प्रकार का अर्थात ऑक्सिलरी वर्ब के साथ ये नहीं आता है। अब ऑक्सिलरी वर्ब का एग्जाम्पल है can, may, shall, will, could, should, must, it's. और अगला प्रश्न देख लीजिए कि what do you know about use of capital letters. Letters को भी दो तरह से लिखते हैं, कैपिटल और स्मॉल में। इसका भी एक नियम होता है कि कहाँ पर हमें कैपिटल लेटर्स का प्रयोग करना है, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसमें देखिएगा कि every sentence begin with a capital letter. प्रत्येक वाक्य की शुरुआत हमें बड़े अक्षर से करनी होती है। Every proper noun begins with a capital letter. प्रत्येक व्यक्तिवाचक संज्ञा प्रॉपर नाउन की शुरुआत पहला लेटर बड़ा होता है, कैपिटल होता है। थर्ड है कि each line of a poem begins write a capital letter. Poem या कविता की प्रत्येक लाइन में जब हम शुरुआत करते हैं तो पहला अक्षर कैपिटल लेटर का होता है। द प्रोनाउन आई, जहाँ पर हम प्रोनाउन के तौर पर आई का यूज करते हैं, is written with a capital letter, यह भी बड़े लेटर के साथ लिखा जाता है। The titles and ranks used before names, जहाँ पर शीर्षक टाइटल होता है, रैंक होती है, उसके लिए भी हमें कैपिटल लेटर का यूज करते हैं। सिक्स्थ है इसमें नेम्स ऑफ ट्रेन्स, ट्रेन का नाम है, शिप्स जहाज का नाम है, फ्लाइट्स का नाम है, टेलीविज़न चैनल्स का नाम है, टेलीविज़न सीरियल्स हैं, नेम ऑफ फिल्म्स है एंड कार्टून्स फिल्म्स हैं। It's are written with a capital letter, ये बड़े लेटर में लिखे जाते हैं। अगला है नेम्स ऑफ डेज, दिनों के नाम, एंड नेम्स ऑफ मंथ्स, महीनों के नाम, are written with a capital letter, ये कैपिटल लेटर में लिखे जाते हैं। अगला प्रश्न है what is asked while using different question words. जब हम अलग अलग तरह के क्वेश्चन करते हैं, पोस्ट आस्क करते हैं क्वेश्चन, तो उनमें क्वेश्चन वर्ड होता है, उसका प्रयोग किस प्रकार है, उसका कौन कौन से डब्ल्यू एच वर्ड हैं, उनका इस प्रश्न में उल्लेख करेंगे। Question are formed framed with the help of question words. Question are of two types. Question दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है Question beginning with auxiliary verbs. Auxiliary verb के साथ क्वेश्चन शुरुआत होते हैं, जैसे हेल्पिंग वर्ब होती है ना, उसके साथ में मतलब डू है, डज है, हैव है, इनके साथ में क्वेश्चन की शुरुआत होती है। Such questions bring the answer in yes और नो। जो है ऑक्सिलरी वर्ब से स्टार्ट होते हैं क्वेश्चन, उनका उत्तर भी येस या नो में ही दिया जाता है सीधा। और सेकंड टाइप है क्वेश्चन का, question beginning with W H words. W H words के साथ जो क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं उनको सेकंड टाइप में रखा गया है, अर्थात the words like where, when, who, how, whose, why, its are called W H words. तो डब्ल्यू एच वर्ड्स का प्रयोग देख लेते हैं, जो कि आपके बेसिक नॉलेज के रूप में भी काम आने वाला है दोस्तों। तो डब्ल्यू एच वर्ड में है वेन. वेन यानी कहाँ। दोस्तों वेन का यूज किया जाता है टाइम बताने के लिए, कि, किस टाइम। वेयर का स्थान या प्लेस बताने के लिए, अर्थात कहाँ के अर्थ बताने के लिए प्रयोग किया जाता है। वाई का अर्थ कारण बताने में, वाई के प्रश्न का उत्तर बताते वक्त कारण बताना होता है। वाट, वाट में ऑब्जेक्ट का पता चलता है, किसी प्रश्न में कौन ऑब्जेक्ट है इसका पता चलता है वाट के क्वेश्चन से। अगला है वू, वू के क्वेश्चन से सब्जेक्ट का पता चलता है, अर्थात कौन। वूम से, वूम से भी सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट का पता चलता है। वाट यानी क्या, वूम यानी किसको। ये दो ऐसे क्वेश्चन हैं जिसके क्वेश्चन के माध्यम से हम पता लगा सकते हैं कि सेंटेंस में ऑब्जेक्ट क्या है दोस्तों, वाट और वूम। अब आता है वूज। वूज यानी हम पूछते हैं यह चीज़ किसकी है, ओनर कौन है इसका, तो वहाँ पर यह क्वेश्चन पूछने के लिए वूज का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है विच। विच यानी कौन सा, तो सेलेक्ट फ्रॉम, अगर ग्रुप में से किसी को सेलेक्ट करना है तो विच मतलब कौन सा। और हाउ, हाउ यानी मेथड, किस प्रकार, किस how much यानी क्वांटिटी कितनी मात्रा में है। How many यानी नंबर। How फार यानी डिस्टेंस कितना है, दूरी कितनी है, हाउ फार के संबंध में क्वेश्चन पूछा जाता है। How long यानी कितने समय से, कितने पीरियड से लंबा है। How old कितना एज है, how old के माध्यम से पूछा जाता है। How often frequency आवृत्ति का दर्शाया जाता है how often में। अगले प्रश्न की तरफ देखिएगा। अगला प्रश्न है काइंड ऑफ पंक पंक्चुएशन मार्क्स, अर्थात विराम चिन्हों के प्रकार हैं। तो आप इसमें देख सकते हो स्क्रीन पर अपने कि फुल स्टॉप का चिन्ह किस प्रकार है, कोमा का चिन्ह है, से, सेमी क्लोन का चिन्ह है, क्लोन का चिन्ह है, क्वेश्चन मार्क का चिन्ह है, एक्सक्लेमेशन का चिन्ह है जिसे विस्मयादिबोधक भी कहते हैं। ये विराम चिन्हों के प्रकार हैं। तो इस प्रकार इसमें आप वर्णन भी कर सकते हो कि कौन से वाक्यों में इनका प्रयोग होता है। अगले प्रश्न की तरफ देखिए। अगला प्रश्न हमने जो शामिल किया है वो हमें इम्पोर्टेंट लगा, अगर आपको भी लगे तो वीडियो में कमेंट करके बताइएगा। Difference between vowels letters and vowels sounds.
वोवल्स लेटर और वोवल्स साउंड में क्या डिफरेंस है दोस्तों? तो वोवल्स लेटर वो होता है जिसमें केवल पांच लेटर्स आते हैं, ए ई आई ओ यू, ये फाइव लेटर्स ही आते हैं वोवल्स लेटर्स में, जबकि वोवल्स साउंड में बीस लेटर्स, बीस नंबर्स लेटर्स ऑफ काउंट किए जाते हैं। नेक्स्ट सेकंड डिफरेंस है, these may be written either in capital और स्मॉल फॉर्म। वोवल्स लेटर्स को हम कैपिटल और स्मॉल फॉर्म में लिख सकते हैं, जबकि वोवल्स साउंड को these are always represented by the specific symbol. ये सिर्फ symbol in between two slanting lines, lines के बीच सिंबल के रूप में प्रयुक्त होते हैं। जबकि थर्ड डिफरेंस है इसमें कि these may be written either in print script और इन कर्सिव राइटिंग। इसको हम प्रिंट स्क्रिप्ट में लिख सकते हैं या कर्सिव राइटिंग में भी लिख सकते हैं, किसको, लेटर्स को। जबकि वोवल्स का साउंड है उसको देखिएगा, these are used in phonetic transcription, ये फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन में यूज होता है। नेक्स्ट फोर्थ है, फोर्थ डिफरेंस है कि these are used in writing of words, phrases and sentence. ये लिखने में, शब्द लिखने में, वाक्य लिखने में, वाक्यांश लिखने में प्रयुक्त होता है। जबकि अभी वोवल्स का साउंड है उसका प्रयोग देख लीजिएगा, these are used in form of symbols I phonetic transcription. Next है being very few in number, ये बहुत ही कम है नंबर में। These letters are easy to remember, इसको आसानी से याद रखा जा सकता है। जबकि साउंड में देख लीजिएगा, being twenty in numbers these sounds and their symbols are difficult to remember, याद करने में कठिनाई रहती है। सिक्स्थ सिक्स्थ डिफरेंस है इसमें, vowel letters help in making the consonants complete. Consonant को कंप्लीट करने में वोवल्स लेटर्स महत्वपूर्ण होते हैं, जैसे के के साथ ए जोड़ने पर कॉन्सोनेंट बनता है, कंप्लीट का हो जाता है। इसका सिक्स्थ इसके खिलाफ डिफरेंस है कि these sounds also help the consonant sounds to be complete in pronunciation. उच्चारण को पूर्ण करने में कॉन्सोनेंट मतलब लेटर साउंड का प्रयोग किया जाता है कॉन्सोनेंट के उच्चारण को पूर्ण करने में। सातवां डिफरेंस है इनमें, in absence of vowels letter the consonants remain incomplete half. इसके अगेंस्ट में है कि vowel sound are also helpful in pronouncing consonant consonant sounds in their complete form. तो इस प्रकार ये आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा उम्मीद करता हूँ, और अगर अपने दोस्तों को भी शेयर करना चाहते हो तो ज़रूर करिएगा, क्योंकि उनकी भी हेल्प हो जानी चाहिए, उनको भी पता चलना चाहिए कि इंग्लिश का एग्ज़ाम किस प्रकार होगा, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। और हमारे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपको इनका पीडीएफ चाहिए तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि हम टेलीग्राम पर इनको शेयर कर देंगे पीडीएफ को, जो आपके पास पहुंच जाएगी। इसका आप लाभ उठाना जल्द से जल्द।
और आपके एग्ज़ाम के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक। और हमारे चैनल को आभार, हमारे चैनल को प्रेम और प्यार देने के लिए आपका हार्दिक तहे दिल से आभार। और इसी के साथ आज के वीडियो का समापन करते हैं। जय हिंद, जय भारत।